नमस्कार आप देख रहे हैं कलम न्यूज अनमानगाड जिले में पुलिस दिक्षक के पद पर राशी डोगरा पद स्थापी थी और उनका स्थानांत्रन जहां से जोधपूर किया गया है जोधपूर स्थानांत्रन होने के बाद आज जिला पुलिस दिक्षक कारले में उनकी विदाई पार्टी रखी गई और स्टाप के दवारा और अधिकारियों के दवारा उनके कार्यकाल को जाद भी किया गया और वहीं दूसरी और पुलिस लाइन के अंदर भी उनको आज पुलिस दिक्षक कारले की समस्यों का मामड़ा हो सफ़कार उनकी स्टाप के दुवारा यही का आगए कि इनका सायोग समय समय पर मिलता रहा है और जिला कलेक्टर भी इस समयरों में खास रूप से शिर्कत उनकी है और एस पी राशी डोगरा के कार्यकाल के समय जो कार्य कि किये गए हैं चुनाव समपादित किये गए इसके समंद में भी जिला कलेक्टर के दुवारा उन्हें जखा गया कि इनका सायोग और उनके पुलिस के नितरप्त में हनुमानगड जिले के अंदर चुनाव शांती पुरवक समपादित किये गए हैं अब आपको यह भी सुना करते हैं कि हनुमानगड जिले के क्या अनुबव रहे इसके बारे में राशी डोगरा जो की एसपी के पद पर यहां करड़त थी उनका क्या कहना है हनुमानगड में जो मेरा सवा साल का कारेकाल रहा बहुत ही सफल कारेकाल रहा इसमें सभी जो हमने कोरोना महामारी की ट्यूटी की या इलेक्शन किये तो सबसे जादा जो हमेशा मैं यह याद रखूंगी यहां की जनता का सही हो यहां की जनता को चाहे धार्मिक कारेकरम हो या कोई भी बड़े आयोजन हो कोरोना के टाइम में जब हमने उनसे अनुरोध किया निवेदन किया तो उन्होंने हमेशा हमारा साथ दिया अभी भी आप देखें कि जब भी हमारे क्लेटे साब और हमारी कोई मीटिंग होती है किसी मंदिर को या धार्मिक प्रतिस्ठान को खोले ना खोले तो भी सारे धर्म गुरू आते हैं वो बहुत ही कॉपरेट करते हैं मीडिया ने भी हमारा बहुत कॉपरेशन किया जित्ती बड़ी वारदाते हुई उसमें हमें अगर स्ट्राटेजी बनाने के लिए जिस तरह भी कोई इंफॉर्मेशन हमें छुपानी भी होती थी तो मीडिया के पास वो इंफॉर्मेशन होते हुए भी वो उसको लीक नहीं कर है कि हन्मानगर जिले के अंदर इस कारेकाल के दुरान उन्हें अच्छा समाज का भी सजोग मिला है जनता का सजोग मिला है और खासकर पत्रकारों का भी साययोग समय समय पर मिलता रहा है और यहां के सभी अधिकारियों करमचारियों ने मेरे साथ जो है कारेकाल के अंदर अच्छा काम भी किया है कलम नहुज के लिए गुरदेव सिंग सैनी की रिपोर्ट